Hello everyone, welcome to GK Tricks Education. इस वीडियो में हम राजस्थान की प्राचीन सभ्यताओं और पुरातात्विक स्थलों के 60 सेलेक्टेड क्वेश्चंस देखेंगे। काफ़ी important question है। राजस्थान के लगभग सभी एग्जामों में इस टॉपिक से हर बार एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, तो वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस बेल आइकन को जरूर स्टार्ट करें ताकि आपको टाइम पर नोटिफिकेशन मिलते रहे। अगर वीडियो आपको तहे दिल से अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। जितने भी ये क्वेश्चन है ये आप सेल्फ अटेम्प्ट जरूर करें और वीडियो के एंड में अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। चलिए क्वेश्चंस देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा पुरातात्विक स्थल विलुप्त सरस्वती नदी के किनारे अवस्थित है? तो ये कौन सा पुरातात्विक स्थल है? ये है रंगमहल। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही है। ये जो पुरातात्विक स्थल है ये वर्तमान हनुमानगढ़ जिले में स्थित है, ये भी आप साथ में ध्यान रखें। फिर आगे देखते हैं, किस स्थान की खुदाई में शुंग एवं कुषाणकालीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं? तो ये मिले हैं ऑप्शन नंबर सेकंड जोधपुरा। जोधपुरा स्थान की खुदाई में शुंग और कुषाणकालीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं। जोधपुरा सभ्यता राजस्थान के वर्तमान में जयपुर जिले में अवस्थित है, तो ये भी आप साथ में ध्यान रखें। फिर आगे देखते हैं, भीम डूंगरी, गणेश डूंगरी राजस्थान की किस सभ्यता से संबंधित है? तो ये दोनों संबंधित है बैराट सभ्यता से। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही है। बैराट प्राचीन मत्स्य जनपद की राजधानी थी, ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है, वर्तमान जयपुर जिले में स्थित है। फिर आगे देखते हैं, दोहरी रक्षा प्रस्वीर के साक्ष्य राजस्थान की किस सभ्यता से प्राप्त हुए हैं? तो ये प्राप्त हुए हैं कालीबंगा सभ्यता से। थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। और वर्तमान में जो ये कालीबंगा सभ्यता है ये हनुमानगढ़ जिले में अवस्थित है और कालीबंगा सभ्यता से अलंकृत ईंटें भी प्राप्त हुई है। इसके अलावा यहाँ से हमें एक साथ दो फसलें उगाने के भी साक्ष्य मिले हैं और ये दो फसलें कौन कौन सी हैं? चना और सरसों। चना और सरसों, तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। फिर आगे देखते हैं, a survey work of ancient sites along the lost Saraswati rivers किसका कार्य है? तो ये कार्य है ऑरेल स्टेन का। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है, आर एस पी में पूछा गया था, इंपॉर्टेंट है, अगर रिपीट हो जाए तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। मकानों में एक से अधिक चूल्हे किस पुरातात्विक स्थल के उत्खनन से प्राप्त हुए हैं? तो ये प्राप्त हुए हैं आहड़ सभ्यता में। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। आहड़ सभ्यता वर्तमान में राजस्थान के उदयपुर जिले में अवस्थित है और ये जो सभ्यता है ये किस नदी के किनारे विकसित हुई थी? ये हुई थी आयड़ या फिर बेड़च नदी के किनारे, ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। फिर आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, सत्य है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दे रखे हैं। यहाँ पर जो सत्य कथन है वो ऑप्शन नंबर फोर्थ, आहड़ वासियों का महत्वपूर्ण व्यवसाय अयस्क तांबे को गलाना तथा ताम्र वस्तुएं बनाना था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सेकंड ग्रेड एग्जाम में पूछा भी गया था, ये आपको ध्यान रखना है। आहड़ वासियों का जो महत्वपूर्ण व्यवसाय था वो था तांबे को गलाना और ताम्र वस्तुओं को बनाना। आगे देखते हैं, निम्नांकित में से किस इतिहासवेत्ता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी सभ्यता की तृतीय राजधानी कहा है? तो ये कहा था दशरथ शर्मा ने। थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। ये भी आपको जरूर ध्यान रखना है कि सिंधु घाटी सभ्यता की तृतीय राजधानी दशरथ शर्मा ने किसको कहा था? किसको कहा था? कालीबंगा सभ्यता को कहा था। फिर आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने 1950-51 में कालीबंगा की पहचान की थी? तो ये की थी अमलानंद घोष ने, और इन्होंने इसको पूर्णतः उन्नीस सौ बावन में खोजा था। ये आपको ध्यान रखना है। अगर एग्जाम में इस प्रकार क्वेश्चन आया कि कालीबंगा की खोज कब हुई थी, तो उन्नीस सौ बावन में, और किन्होंने की तो अमलानंद घोष ने की थी। आगे देखते हैं, बनास संस्कृति निम्न में से किस स्थल से संबंधित है? तो ये संबंधित है आहड़ से, आहड़ सभ्यता से। फोर्थ नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। प्राचीन गणेश्वर सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं, कहाँ से हुए हैं? नीम का थाना सीकर। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। बीजक पहाड़ियाँ स्थित हैं कहाँ पर? ये स्थित है विराटनगर, विराटनगर में जयपुर। यहाँ पर थर्ड नंबर ऑप्शन सही होगा, ये आपको ध्यान रखना है। जो बीजक की पहाड़ियाँ हैं, बीजक की पहाड़ियों का सर्वप्रथम उत्खनन दयाराम साहनी के द्वारा यहाँ पर किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। बैराट जो सभ्यता है उसका, और कब किया गया था? 1936 और 37 ईस्वी में, ये भी आपको साथ में ध्यान रखना है। फिर आगे देखते हैं, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस प्राचीन सभ्यता केंद्र को ताम्रवती नाम से भी जाना जाता है? तो ये जाना जाता है आहड़ सभ्यता को। फोर्थ नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर है। फिर आगे देखते हैं, राजस्थान के किस वर्तमान जिले में इस्वाल जो स्थल है वो स्थित है? तो ये इस्वाल स्थल स्थित है उदयपुर जिले में। ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पर सही है। जो ये इस्वाल स्थल है इसको औद्योगिक नगरी भी कहा जाता था। राजस्थान के किस जिले में पूर्व हड़प्पा सभ्यता के व्यापक अवशेष मिले हैं? तो ये मिले हैं हनुमानगढ़ से। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर सही होगा। अशोक का भाब्रू शिलालेख किसको मिला था? तो अशोक का भाब्रू शिलालेख मिला था कैप्टन बर्ट को अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में बीजक की पहाड़ियों से, जो कि जयपुर में अवस्थित हैं। निम्न में से किस पुरातात्विक स्थल से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं? ये मिले थे कालीबंगा से। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही है। कालीबंगा से अग्निकुंड के साक्ष्य भी मिले हैं और भूकंप के भी साक्ष्य मिले हैं कालीबंगा से। कालीबंगा वर्तमान में राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में अवस्थित है, घग्गर नदी के किनारे। ये आपको ध्यान रखना है। फिर आगे देखते हैं, राजस्थान राज्य के पुनर्गठन से पूर्व सर्वप्रथम सन 1934 ईस्वी में ताम्र सामग्री की प्राप्ति का स्थान कौन सा है?
तो ये स्थान है कुराड़ा, ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही है। वर्तमान परबतसर तहसील नागौर में अवस्थित है और ये प्राचीन समय में जाना जाता था औजारों की नगरी से। ये भी आपको साथ में ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। फिर आगे देखते हैं, राजस्थान में बौद्ध संस्कृति के अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो राजस्थान में बौद्ध संस्कृति संस्कृति के अवशेष मिले हैं बैराट से। ऑप्शन नंबर फोर्थ सही है। कहाँ से बड़ी मात्रा में शैल चित्र की प्राप्ति हुई है? ये हुई है गरदड़ा बूंदी से। फोर्थ नंबर यहाँ पर सही होगा। फिर आगे देखते हैं, आहड़ सभ्यता के लोगों की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या था? तो इनकी अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार था उद्योग धंधे, और इनका जो प्रमुख उद्योग था वो था तांबे को गलाना और उनकी वस्तुएं बनाना। तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर आगे देखते हैं, कालीबंगा पीलीबंगा जो सभ्यता है वो किस जिले में अवस्थित है? ये दोनों स्थित है हनुमानगढ़ जिले में। थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। आयड़, ठीक है, आहड़ का जो प्राचीन नाम नहीं है वो कौन सा है? तो ये है बेणेश्वर। बेणेश्वर आहड़ सभ्यता का प्राचीन नाम नहीं है। बाकी ताम्रवती नगरी, धूलकोट और आघाटपुर, ये तीनों नाम है आहड़ सभ्यता के प्राचीन। ये आपको ध्यान रखना है। फिर आगे देखते हैं, निम्न में से लोह युगीन सभ्यता है। ऑप्शन यहाँ पर सही होगा, ये आपको ध्यान रखना है। नोह भरतपुर, जोधपुर या जयपुर और सुनारी झुंझुनू, ये तीनों सभ्यता है लोह युगीन। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्न में से ताम्रकालीन सभ्यता है, तो ताम्रकालीन सभ्यता कौन सी है? ये है गणेश्वर सभ्यता सीकर। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। काफी इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन भी कई अधिक एग्जाम में पूछा गया है, ये आपको ध्यान रखना है। जो गणेश्वर सभ्यता है वो एक ताम्रकालीन सभ्यता है। राजस्थान में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो राजस्थान में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं कालीबंगा और रंगमहल से। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो कालीबंगा का जो शाब्दिक तात्पर्य है वो है काली चूड़िया। थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। ये क्वेश्चन भी काफी अधिक एग्जाम में पूछा गया है, इसका भी आपको ध्यान में होना चाहिए। मौर्य सभ्यता के प्रमाण किस स्थान पर उपलब्ध हैं? तो ये है जयपुर के बैराट में। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। जो बौद्ध संस्कृति है और बौद्ध संस्कृति के अलावा मौर्य सभ्यता, इन दोनों के प्रमाण मिले हैं जयपुर के बैराट से, ये आपको ध्यान रखना है। फिर आगे देखते हैं, चार हजार वर्ष पुरानी सभ्यता के पुरातात्विक अवशेष उदयपुर के समीप एक गांव में पाए गए हैं। वह गांव है, वह गांव कौन सा है? वह है आहड़। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर सही है। ये आपको जरूर ध्यान रखना है कि जो आहड़ सभ्यता है ये चार हजार वर्ष पुरानी सभ्यता है जो कि उदयपुर जिले में अवस्थित है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यूनानी राजा मिनांडर ने कब मध्यमिका पर आक्रमण किया था? तो मिनांडर ने किया था एक हजार पचास ईस्वी में। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है, ये आपको ध्यान रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है। मध्यमिका वर्तमान में राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले में अवस्थित है। फिर आगे देखते हैं, बीजक की पहाड़ियां कौन सी सभ्यता से संबंधित हैं? तो बिजक की पहाड़ियाँ सब संबंधित हैं बैराट सभ्यता से। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही है। रंगमहल का उत्खनन किसने किया था? तो रंगमहल का उत्खनन किया था डॉक्टर हन्ना रेड ने। फोर्थ नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। आगे देखते हैं फिर, प्राचीन सभ्यता का कौन सा स्थल साबी नदी घाटी में विकसित हुआ था? तो ये हुआ था जोधपुरा। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही है, जोधपुरा वर्तमान जयपुर में अवस्थित है। ठीक है, फिर आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? नालियासर जयपुर, आहड़ आहड़ उदयपुर, सोनारी झुंझुनू, गणेश्वर जयपुर। तो यहाँ पर फोर्थ नंबर ऑप्शन सुमिलित नहीं है, गणेश्वर सीकर है, नॉट की जयपुर। फिर आगे देखते हैं, महाभारत काल के अवशेष कहाँ पर मिले हैं? तो महाभारत काल के अवशेष मेरठ व भरतपुर के निकट नोह में। तो फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है, ये आपको ध्यान रखना है, यहाँ से महाभारत काल के अवशेष मिले हैं। रंगपुर, जहाँ हड़प्पा की समकालीन सभ्यताएं थी, ये कहाँ पर है? रंगपुर, ये है सौराष्ट्र। ठीक है, थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। आगे देखते हैं फिर, मध्यमिका नगरी किस जिले में स्थित है? तो मध्यमिका नगरी स्थित है वर्तमान में चित्तौड़गढ़ जिले में। फोर्थ नंबर यहाँ पर सही है, ये आपको ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन भी कई अधिक एग्जाम में पूछा हुआ है। आगे देखते हैं फिर, राजस्थान का प्राचीन टाटा नगर नाम से विख्यात राज्य के पुरातात्विक स्थल रेड टॉक में किसका एशिया का सबसे बड़ा भंडार मिला है? तो ये मिला है प्राचीन लोह सामग्री का। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। अब काफी अधिक स्टूडेंट सेकंड नंबर ऑप्शन से भी कंफ्यूज हो रहे होंगे कि इसका तो सही आंसर प्राचीन सिक्के हैं। तो मैं आपको बता दूं कि इसका सही आंसर फर्स्ट नंबर ऑप्शन है। यहाँ पर जो एशिया का सबसे बड़ा भंडार मिला है वो मिला है प्राचीन लोह सामग्री का, और इसी लोह सामग्री में प्राचीन सिक्के भी शामिल है और, और कई अलग-अलग प्रकार की चीज़ें जो कि लोह से संबंधित हैं। ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मालव जनपद की राजधानी क्या थी? तो मालव जनपद की राजधानी थी टोंक नगर। थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। नागानंद, रत्नावली एवं प्रियदर्शिका के लेखक थे, तो इन तीनों के लेखक कौन थे? इन तीनों के लेखक थे हर्षवर्धन। फोर्थ नंबर ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। फिर आगे देखते हैं, राजस्थान के प्राचीन सिक्के इस नाम से भी जाने जाते थे। तो किस नाम से जाने जाते थे? ये जाते थे पंचमार्क या फिर आहत। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। बालाथल स्थल स्थित है तो किस जिले में? तो जो बालाथल स्थल है वो स्थित है उदयपुर जिले में। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर करेक्ट होगा। फिर आगे देखते हैं, ओजियाना, गिलुंड और बालाथल किस सभ्यता से, किस सभ्यता के केंद्र थे? तो ये थे आहड़ सभ्यता के केंद्र। फोर्थ नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। जो ओजियाना स्थल है, ठीक है, केंद्र जो कि आहड़ का एक अन्य केंद्र था। ये वर्तमान में भीलवाड़ा जिले में स्थित है। गिलुंड, राजसमंद और बालाथल उदयपुर में। ये आपको साथ में ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। फिर आगे देखते हैं, प्राचीन शहर जांगल किसका नाम था? तो ये नाम था बीकानेर का। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। आगे देखते हैं फिर निम्नलिखित में से कौन से दो विद्वान आहड़ के उत्खनन से संबंधित थे, संबंधित हैं? तो यहाँ पर हैं ये ए के व्यास और H D Sankalia. Option number three यहाँ पर सही है। important question है। अक्षय अक्षय कीर्ति व्यास और हसमुख धीरज संकलिया ने इसका उत्खनन किया था। अगर एग्जाम में इस प्रकार का क्वेश्चन आया कि आहड़ सभ्यता की खोज किसने की थी, तो उसका भी आप जरूर ध्यान रखें, आर सी आर सी अग्रवाल ने की थी आहड़ सभ्यता की खोज। और आर सी अग्रवाल, ए के व्यास और एच डी संकलिया, इन सबों ने मिलकर आहड़ सभ्यता का उत्खनन किया था। आगे देखते हैं फिर निम्नलिखित में से किस विद्वान ने अग्निकुंड से राजपूतों की उत्पत्ति का सिद्धांत प्रतिपादित किया था? तो ये किसने किया था? ये किया था चंद्रवरदाई ने। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। फिर आगे देखते हैं, गणेश्वर सभ्यता का डीपी अग्रवाल ने जो समय बतलाया था वो क्या बतलाया था? वो बत, वो बतलाया था पूर्व हड़प्पा। तो फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है, ये आपको ध्यान रखना है। गणेश्वर सभ्यता का जो समय बतलाया था डीपी अग्रवाल ने, वो बताया था पूर्व हड़प्पा। कालीबंगा के लोग किस लिपि का प्रयोग करते थे? तो कालीबंगा के लोग करते थे सैंधव लिपि का प्रयोग। और ये जो सैंधव लिपि है ये दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी। हाँ, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आपको ध्यान रखना। फिर आगे देखते हैं, आहड़ संस्कृति का मुख्य लक्षण है। तो आहड़ संस्कृति का जो मुख्य लक्षण है वो है काले और लाल मृतभांड तथा ताम्र उपकरण। फोर्थ नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। काले और जो लाल मृतभांड है उनको गोरे या फिर कोट ये भी कहा जाता था। इंपॉर्टेंट है, आपको ये ध्यान रखना है। गोरे या कोट किन को कहा जाता है? तो काले और लाल मृतभांडों को, जो कि आहड़ संस्कृति से संबंधित है। चलिए फिर नेक्स्ट देखते हैं, वीरेंद्रनाथ मिश्र ने किस सभ्यता का उत्खनन नहीं किया था? तो वीरेंद्रनाथ मिश्र ने कालीबंगा सभ्यता का उत्खनन नहीं किया था। बागोर, तिलवाड़ा और आहड़ सभ्यता, ठीक है, इन तीनों का उत्खनन किया था वीरेंद्रनाथ मिश्र ने। इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। जो बागोर सभ्यता है वो मिली है भीलवाड़ा जिले में कोठारी नदी के किनारे, और जो तिलवाड़ा सभ्यता है वो मिली है बाड़मेर जिले में लूनी नदी के किनारे। और इन दोनों सभ्यताओं से हमें पशुपालन के साक्ष्य मिलते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको ध्यान रखना है।
डीडवाना किस संस्कृति से संबंधित है? डीडवाना संबंधित है पूरा पाषाण संस्कृति से। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। डीडवाना राजस्थान का सबसे प्राचीनतम पुरातात्विक स्थल है, ये भी आपको साथ में ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा प्रागैतिहासिक स्थल ताम्रपाषाणिक काल से संबंधित है? तो ये कौन सा स्थल है? ये स्थल है बालाथल। थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। ये वर्तमान में उदयपुर जिले में स्थित है। कालीबंगा में प्राप्त चबूतरे निर्मित है किससे? ये निर्मित है मिट्टी की ईंटों से। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। क्वेश्चन कॉलेज व्याख्याता में पूछा गया था, ये आपको ध्यान रखना है। फिर आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने बालाथल का उत्खनन किया था? तो बालाथल का उत्खनन किया था वी एन मिश्रा ने। फोर्थ नंबर ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर है। प्राचीन स्थल जहां से मिनांडर की मुद्राएं प्राप्त हुई है वो स्थल कौन सा है? वो स्थल है बैराट। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। बैराट से हमें मिनांडर की सोलह मुद्राएं प्राप्त हुई है। काफी important question है, कॉलेज व्याख्याता में भी पूछा गया था और आर एस प्री दो हज़ार अठारह में भी पूछा गया था। फिर नेक्स्ट देखते हैं, बौद्ध धर्म से संबंधित पुरातात्विक अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो ये मिले हैं यहाँ पर बैराट, इसका सही आंसर है फर्स्ट नंबर ऑप्शन। बैराट से हमें बौद्ध धर्म और मौर्य सभ्यता के दोनों के अवशेष मिले हैं। ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, आपको ध्यान रखना है और कई अधिक एग्जाम में पूछा गया है। फिर आगे देखते हैं, यहाँ पर कौन सा युग्म असुमेलित है वो देखना है। फर्स्ट दे रखा है जायल नागौर, चौथी सभ्यता पाली। तो चौथी सभ्यता पाली में नहीं है, चौथी सभ्यता है बीकानेर में। बाकी जो है सभी सुमेलित हैं, आपको ध्यान रखना है। जो जायल है वो है नागौर जिले में। अर्जुनायन जनपद था अलवर और सीकर, और जो राजन्य जनपद है वो है भरतपुर, सालव जनपद अलवर। जितने भी है ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। फिर आगे देखते हैं, उन्नीस सौ पचास तिरपन में कालीबंगा के उत्खनन कार्य में जिस पुरातत्ववेदा का प्रमुख योगदान रहा था वे कौन थे? वे थे अमलानंद घोष। इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पर करेक्ट आंसर है। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं, उन्नीस सौ इकसठ से लगाकर उन्नीस सौ उनसत्तर इस समय में कालीबंगा का उत्खनन किया था बी बी लाल और बी बी के थापर ने। ये भी फैक्ट आपको साथ में ध्यान रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्राचीन नगर जो महाभारत और महाभाष्य दोनों में उल्लेखित है वो कौन सा नगर है? वो नगर है मध्यमिका नगरी। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर है। वर्तमान में यह चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। आगे देखते हैं, कालीबंगा क्षेत्र से कितनी अग्नि वेदिकाएं प्राप्त हुई हैं? तो कालीबंगा से हमने सात अग्नि वेदिकाएं प्राप्त हुई हैं। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर है, important question है। तो फ्रेंड्स ये था राजस्थान की जो पुरातात्विक सभ्यता हैं और स्थल है उनसे संबंधित वीडियो। आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर जरूर करना। इस वीडियो में बस इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.